विद्यारत मित्रों आज सफलता को पाकर के जीवन के एक दूसरे दायरे की और प्रस्थान कर रहे सभी नवजवान मित्रों को मैं बहुत बहुत शुब कामना है देता हूँ मत्रों आप सब बहुत भाग्यवान है क्योंकि आज भारत की न्याय प्रणाली के सेसर्थ व्यक्ति आपको आशिरवात देने आये हैं आपको सम्मान करने आये हैं आपके जीवन को प्रेरणा देने आये हैं ये घटना इस खेत्र के किसी भी विध्यार्थी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है वो जीवन के हर पड़ाव पर इस बात को हमेशा हमेशा याद करेगा और इस अर्थ में आप बहुत ही भागवान हैं कि आदर्णिय कभीर साब के हाथों से आपका सम्मान हुआ है भागवान है एक प्रकार से लौ युनिवर्सिटी का दसक पुरा हो रहा है और इतने छोटे से कालखंड में इस युनिवर्सिटी ने हिंदुस्तान की न्याय फिर ये जन्ता में न्याय प्रणाली में और लोग की दुनिया के भी ध्यार्शों की जीवन में एक बहुत ही आशा जगाने वाली जगा बना दी है जब ये लौ उनिवर्सिटी का प्रारम हुआ था तब एक छोटे से मकान में हमने प्रारम किया सिमान हमारे किरिट भायरावल इसके पीछे लगे रहते थे अब तो वो रहे नहीं लेकिन उस समय जो विजन था वो आज मैं देख रहा हूँ दस साल के बाद कि हम सही दिशा में जा रहे हैं बहुत सामर्थक के साथ आगे बढ़ रहे हैं और मुझे विश्वास है कि अब तक तीन कॉन्वोकेशन हो चुके हैं ये चोथा कॉन्वोकेशन है और तीनों कॉन्वोकेशन के बाद यहां से निकले हुए विज्वार्थियों ने जहां भी अपनी जगा बनाई होगी जिस किसी प्रोफेशन को स्विकार किया होगा मैं विश्वास से कहता हूँ कि वो जहां भी होंगे उनके काम की सराना होती होगी उनके वेवार की सराना होती होगी और बेवी जब तारीख सुनते होंगे तब हर पल इस उनिवर्शिटी को याद करते होंगे और यहां के समस्मरणों को अपने फिर से एक बार पनस मरित करते हुए जीवन में एक नई उर्जा प्राप्त करते होंगे मुझे ये भी विश्वास है कि एक प्रकार से ये लौ उनिवर्शिटी लगू भारत है और इस लौ उनिवर्शिटी से जाने वाला हर भी द्यार थी न सिर्फ लौ की डिगरी लेकर के जा रहा है यासा नहीं यहां से जाने वाला हर भी द्यार थी मेरे गुजरात का एमबेसेडर बनके जाता है वो जहां भी जाता है मुझे विश्वास है वो भूरी भूरी प्रसंसा गुजरात की करता होगा और सबसे ज़्यादा मुझे खुशी इस बात की है कि हाँ पर देश के कौने कौने से जो विद्यार्थी आते हैं उसमें अधिक्तम विद्यार्थियों का पारिवारी बेग्राउंड भी लौफिल्ड का ही होता है या तो कृताजी पकालत में होंगे या जोड़ी शरी में होंगे तो उसी दुरियां से ज़्यादा तर विद्यार्थी आते हैं और इस प्रकार से पूरे हिंदुस्तान की न्याय व्यवस्ता और प्रणाली में आपके माध्यम से गुजरात की सही और उंची बात पहुंचती होगी यह मुझे पूरा विश्वात है और उसके कारण आपके माध्यम से देश और दुनिया में आप जहां जाते होंगे लोगों को गुजरात की सही बात बताने का आपको और ऑफसर मिलता होगा और गुज्रात को भी इस बात का गवरव होता होगा कि जो विध्यार्दी हमारी यहां आये थे वो आज हमारे दूद बनकर के दुनिया में पहुँचे है और हमारे राज्य की प्रसोंसा और प्रफिश्टा बढ़ाने में वो अपना योगदान देते हैं विध्यार्दी मित्रों जीवन में विध्यार्दी काल में एक अलग मस्ती होती है एक अलग आनंद होता है लेकिन जिस पल यह प्रमान पत्र लेकर के भार निकलते हैं उसके बात जिन्दगी अनेक सवाल लेकर के हमारे सामने खड़ी होती है आंने प्रस्टों को लेकर करके खड़ी होती है और तब जा करके हमारी सिक्षा दिख्षा की सही कसोटी प्रारम होती है अब तक जब आप पढ़े हैं तब किसी ने किसी ने आपका मारदर्शन किया है इस कोई निकोई था जिसक्र आपको उंगली पर कर कि आगे ले जाता था कोई नहीं दॉत कोई पर जो आपको ये करो ये ये करो ये ना करो और तब जाकर के आपके भीतर का जीवन जो यहां से कुछ श्मृत्या रही होगी वो आपको गाइड करेगा हाँ यार मैं सेकेनियर में था मेरे एक तीचन मुझे ये कहा था ये नहीं करना चाहिए नहीं मैं नहीं करोगा मित्र यहीं से जिन्दिकी के सुरुवात होती है और मैं जब इस्वाथ है मित्रों यहां का हर पल यहां का पूरा अनुखव आपको जीवन के आगे के काल में जब भी जहां भी कदम रखोगे आपको एक नई प्रेर्णा भी देगा और मारदर्शन भी देगा मित्रों गुरु के साथ रहकर के जीवन में दिशा पाना गती पाना प्रेरणा पाना बराध सब्हावालक होता है लेकिन उनके घ्यर मौशूदगी में हर पल जीवन में नेड़े करना बड़ा कठीन होता है लेकिन वो तम निग्रेश कठी थरलता से होता है कि अगर हमारी स्विक्षा दिख्षा ठीक हुई है तो उन संकटों को भी हम पार कर सकते हैं मुझे विश्वास है कि ये सभी नवजवान हर संकटों को पार करते हुए जीमन के सभी सपनों को साकार करने का सामर्द प्राप्त करकर के इस धर्ति से आगे बढ़ेंगे ऐसा मुझे पुरा विश्वास है मुझे ये भी पुरा भी स्वाथ है कि आपने जिस खेत्र में सिख्षा दिख्षा पाई है उस खेत्र की सिख्षा दिख्षा से गरीब से गरीब मानवी की सेवा करने का उत्तम से उत्तम अवसर मिलता है किसी भी व्यक्ति को न्याय दिलाना ये छोटा काम नहीं है और जब इंसान को न्याय मिलता है तब अपनी जिन्दगी को पार कर लेता है बित्रा कभी कभी तो व्यक्ति प्रोसेश से परिशान होता है नाय लटकता रहता है तब बहुत परिशान रहता है सजा से भी वो ज्यादा संकटवान होता है और जो वकील डेट पर डेट लेने की आदत रखते हैं साथ उनकी तीजोरी तो भर जाती होगी लेकिन उस गरीब मानवी के मन पर जो बिच्ती होगी इसकी कोई कलपणा नहीं कर सकता है और इसलिए मैं प्रार्षणा करूंगा मेरे इन नवजवान साथियों से कि हम गरीब की भलाई के लिए क्या कर सकते हैं उसको सही न्याय मिले जल्द न्याय मिले उसके लिए क्या कर सकते हैं और एक वकील चाहे इस दुनिया में लगा हुआ इंसान चाहे बहुत कुछ कर सकता है और इस उनिवर्सिटी निकला हुआ भिद्यार्दी जरूर उन गरीबों को ध्यान में रख कर के करेगा ऐसा मुझे पराभरोसा है बाई ये वैदो आप इस लॉज उनिवर्सिटी से जा रहा है तब आप ये मत सोचिए कि आपके पिताजी के पास पैसे थे आप अमीर घराने के थे, आपके पिता जी एफोर्ड कर सकते थे, इसलिए आपको इतनी अच्छी उनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए भेजा था, आपको यहां रहने के लिए उसर दिया था, यहां के सिर्फ प्रोफेसर की तरह मत देखिए, जिन्होंने आपने पढ़ाया ह उस चाई की कितली वाले को भी आद करना, जिसने कभी आपको आधिराग को चाई पिलाई होगी, उस गरीब को भी आद करना दोस्तों, और यही तो लोग हैं जो हमारे जिन्द की बनाते हैं, यह सामानने से सामानने मेटने हमारे जिन्द की बनाता हैं, कभी कॉलेज के किसी जाना होगा कपड़े प्रेस कराने बागी होंगे कभी दूर सुद्र किसी दोवी को कहा होगा यार जरा आजाओ वो बेचारा घर्मी में पसीने से रेब जेब अपनी साइकल लेकर के दोड़ते आया होगा आपके कपड़ों को प्रेस कर दिया होगा और अपने विड़े के कई लोगों के साथ सईयोग के कारण बनती है हमारी जीनगी को बनाने के लिए बहुत लोगों ने योगदान दिया होता है अगर जीवन में इस हर व्यक्ति के योगदान को याद रखते हैं तो मन में एक इच्छा होती है कि मैं भी जहीं मौका मिलेगा उस समाज को कुछ लोटा हूँगा मित्र समाज को लोटाने का संकल्प घर के जाना मैं समझता हूँ आज क्या उसर से सबसे बड़ा हमारे लिए संदेश से है मित्र हमारे देश में ये कॉन्वोकेशन की परंपरा कोई नहीं नहीं है अगर सात्रों की तरफ देखा जाए तो तैत्रही उपनि को चलाया गया है और हमारा देश ऐसा है जिसने सिक्षा से ज्यादा दिख्षा को महत्म दिया है और इसलिए इस सिक्षा और दिख्षा दोनों को ले करके आप जीवन को प्रगति की नई उच्चाईयों को पार करेंगे यह मेरा प्रद विश्वाद है मेरी आप सब को है उनका दिने तरह में मारदरसन मिलता रहा है मैं उनका भी बहुत-बहुत आभार वेक्टे करता हूं जाई जाई कर दो गुजरा कि वाजपन